अगर आपका जयनगर स्टेशन से अक्सर जाना आना होता है तो आपके लिए एक अच्छी खबर है। जयनगर सीमावर्ती रेलवे स्टेशन काफ़ी पुराना है। साथ ही यहाँ पर किसी भी तरह का व्यवस्था अभी सही नहीं है, चाहे वो यात्रियों के लिए हो या फिर अधिकारियों के लिए। जिसको लेकर अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जयनगर सीमावर्ती रेलवे स्टेशन का पुनर्विकास करने का निर्देश दिया है, जो कि भारत अमृत योजना के तहत आधुनिकीकरण एवं नए भवन का निर्माण कार्य जल्द ही शुरू होगा। साथ ही इस कार्य का शिलान्यास वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एवं रेल मंत्री अश्विन वैष्णव के द्वारा किया गया है। अगर आपको पता ना हो तो आपको बता दूं कि सीमावर्ती क्षेत्र के कारण जयनगर रेलवे स्टेशन से भारत एवं नेपाल के रोजाना हजारों यात्री महानगर की यात्रा करते हैं, जिसके लिए अब जयनगर रेलवे स्टेशन को लगभग 17.5 करोड़ की लागत से पुनर्निर्माण किया जाएगा, जिसमें नवनिर्मित भवन 80 मीटर लंबा एवं 12 मीटर चौड़ा निर्माण किया जाएगा, जिससे यात्रियों को भी हर तरीके से सुविधा होगा। वहीं नवनिर्मित भवन मिथिला के अनुसार डिजाइन किया जाने वाला है, जिसका हर कमरा आधुनिक, सुसज्जित एवं आकर्षक एवं नए मॉडल का निर्माण किया जाएगा। जयनगर रेलवे स्टेशन का ये तीसरी बार रेनोवेशन होने जा रहा है। पहली बार अंग्रेजों के द्वारा सन 1914 ईस्वी में नेपाल से जोड़कर नेपाली लड़कियों एवं नील कोड होने के लिए ट्रेन का परिचालन किया गया था। बाद में दरभंगा महाराजा के द्वारा इस रेल लाइन को प्रोत्साहन मिला और 2007 में पूर्व रेल मंत्री लालू यादव के द्वारा छोटी रेल लाइन को बड़ी रेल लाइन में परिणत कर डायरेक्ट महानगरों से जोड़ा गया। मगर बड़ी रेल लाइन निर्माण के बाद भी स्टेशन परिसर के पुराने भवन से ही ट्रेन का परिचालन किया जा रहा था। लेकिन अमृत भारत योजना में चयनित होने के कारण जयनगर रेलवे स्टेशन का भवन एवं आधुनिक बनाया जा रहा है। यात्रियों को सुविधा के अनुसार वेटिंग हॉल, पैदल पुल, सर्कुलेटिंग एरिया और पार्क सहित बहुत सी सुविधाओं का ध्यान रखा जा रहा है।